नमस्कार दोस्त में मनिश वर्मा अब सभी का स्वागत है हमारे जान पर आज किस वीडियों हम बात करेंगे हैं हमारी स्वेंट्स है तैंथ में हो यह त्वेल्थ में हो लेकिन को एक्जाम अक्टूबर 2022 में होने जा रहा है प्लिस इस वीडियो को एंट देखना क्योंकि यह इस टाइम ऐसे काफी सारे टीचर्स के साथ इनके मीटिंग की गई और इस टाइम पर ऐसे काफी सारे इनवेटिव आइडिया जुड़ाए गए ताकि एनिस बोर्ट के द्वारा ऐसे बहुत सारे दूसले लिये जा रहा है जिससे कि इन फ्यूचर के अंदर इतने भी एनिस काफा सब्जेक्ट इसको गेशन सब्जक क्याते हैं और इस वे छोड़ा गया ताकि को इनको को पता होगा इनका को अभी तुपिकल के लाइब मैन्यूल होता है न वो दिया गया है तो आपको इसके लिए टेंशन नहीं लेना है टीचर के लिए इसमें काफी सारी दोस्त यहां पर मतलब कह सकते हो कि अनिस बोड के द्वार है किया रहा है तलंगाना के अंदर इस टाइम भी मीटिंग की गई बहुत जगा भी इस सबसे ज़्यादा बच्चे पास हुए जबकि यह डेटा बहुत कम है अगर आप हम इसको कंबेर करेंगे अभी आपको में दिखाता हो पार यह डेटा कितना है एनुस पूर्ट के अंदर एवरी एर 35-40 परसेंटेज पास परसेंटेज होता था तैंथ में होई या त्वैं लेकिन इस टाम क्या हुआ अप्रेल 2022 के अंदर क्लास 10 के अंदर टोटल एक लाग तेरह हजार 901 बच्चे में से 57,551 बच्चे पास हुए याट मिस 50 परसेंट बच्चे पास पर मुस्ट आप कहा सकते हो अप्रोप्स में क्लास 10 के अंदर जो की जो लास देर का डेटा था वो 44-43 परसेंटेज था क्लास 12 की बात करते हैं हम जहां पर क्लास 12 के अंदर टोटल 176,924 बच्चे अपेर हुए थे और उसके अंदर से 92,410 बच्चे पास हुए याट मिस क्या सकते हो कि 52 परसेंटेज रिजल्ट रहा क्लास 12 का पहली बार ऐसे हुआ है कि 50 परसेंट कंपारिमेंट आगी या अवरल सब्जक्ट के अंदर वो फेल हो यह सेम डेटा अगर हम देखें तो ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ी खुसकबरी की बात है कि दो तो 10-15 परसेंट बचे ज्यादा पास गोई जबार लेकिन अगर यह डेटा 80-90 परसेंट होता तो खुसी और ज्यादा मिलती है इसी चीज़ को लेकर दोस्ती मीटिंग की गई और मीटिंग के अंदर एनस पोर्ट के जितने भी अधिकारी है उनको भी सामन किया गया जिसमे जो स्टेट बोर्ट से आप स्टेट बोर्ट का दो डेटा उठाओ वहां पर भी आप देखिएगा 95-99 परसेंटेज वहां पर बच्चे पास हो जाते हैं लेकिन अनस बोर्ट के अंदर ऐसा नहीं हो पा रहा है इस चीज़ को दोस्त इस मीटिंग के अंदर मुद्दा उठा करना क्या है कोई भी ऐसा सब्जेक्ट मत लेजिए जो आपके समझ से बाहर हूं कोई ऐसा टफ सब्जेक्ट कभी चूज मत करें अनस बोर्ट के अंदर आगे आप किसी को लगता है कि आर्ट से ले लेता हूं बड़ चीज पढ़ नहीं पाएंगे अगर पीश्यम ने रहे ह ना क्योंकि ऐसे कुछी सब्जेक्ट अनस बोर्ट के अंदर जो कि बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है एक चीज़ में आपको इक्जांपल देके बदाता हूं फिलिक्स हो गया कैमेस्ट्री हो गया मैथमेटिक्स हो गया और वायलोजी हो गया एकाउंट इकनूमिक्स यह सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनमें आपको चैप्टर के कंसेप्ट को समझना ही होगा अब कुछ भी नहीं कर सकते इनके अलावा अगर और भी सब्जेक्स की बात बताऊं तो आप प्रिवियस तीन यह के यानि कि आप तीन सालों के कोस्टन पेपर भी कर लेते हो डैड़ इस इन कि अगर आपका आंशर सही है मतलब ज्यादा छोटा भी नहीं है सही लिखा हुआ है आपने और आपने सीट भर दिया है टीचर आपको माक्स देगा ही देगा तो अप्रेल 2022 के तरह मैं अक्टूर 2022 के सुट को बताना चाहता हूं कि आपको भी एक विकोशन छोड़ कर नहीं आपको लेड कर रहे हैं दोस्त अगर मेरी बात की आपको समझ मधाती है मैं आज दनीनव दस सालों के लिए का बाव कर रहा हूं आपको गाम कर रहा हूं और वीडियो के के अंदर आपको क्लासर में होने के लिए असाइमेंट याने टी में टैक्टिकल सॉल्यू्स इंस नि लिंग दी गई है आप वहां से ले सकते हो एक चीज आपको धियान रखना है जो भी टिप्स ट्रिक्स बता रहा हूं तो प्लीज कोई भी टफ सब्जक्ट मत लेना एक गल थी मैं उनका नाम यहां पर मैं बताने नहीं चाहता हूं फिर भी उनके बार ही बताता हूं उन्होंन उन्होंने PCM का एक्जाम दिया उन्डिमांड के अंदर फिर वो फेल हो गए जब थर टैम उन दिया तो उसमें भी वो फेल हो गए तो उनको मैंने यही कहा कि आप PCM के लिए बने ही नहीं हो आप सब्जक्ट कुछ ऐसा लो जिससे कि आप पास हो जाओं आप PCM लेकर ऐसा रहोगे क्योंकि कही होता है कि पैरेंट ऐसा कहते हैं कि नहीं पैरेंट्स आते हैं कि बेटा साइंस में पास होगा तो ऐसा नहीं होना चाहिए मेरा यह मानना है अगर आप PCM कर सकते हो अगर आप Commerce के अंदर आप पर पॉलिटिकल हिस्ट्री सोशोलोजी जियोग्रोफी यह डॉच्ट से देड़ेंज आप ट्रा कीजिए अप ठर्रक सकते हैं यह बूरा नहीं है लेकिन आप चार बार करो फार करो उप्रीषाष करेंश करते जा रहल हुआ हुए ही निरा कुछ झा फाइदा मेरे दोस्ट ऐसे सब्जक्ट पाना को चेंज करके नए सब्जक्ट लो लेकिन यह नोवत आए ना अब जब एडमिस्ट में ले रहो हो गया हम दोस्त यही करते हैं क्योंकि बच्चे कहीं ब्रोकर से कहीं कोचिंग इंसिटूट ले लेते हैं उनको इस इसका गाइडेंस नहीं दिया जाता हम क्या करते हैं सबसे सब्जक्ट मत लेजिए जो आपके लिए सही है और जो आप कर सकते हूं अब मालनों कि आपके टाफ सब्जक्ट ले भी लिया है अब उसको आपको कोई पढ़ाने वाला गैडेज देने वाला नोर्स इंपोर्टन कोसन अगर आपको मिल जाए और उसको कोई समझा दें तो यही तफ सब्जेक्ट आपको बहुत लगने लगे जाएगा हम online classes के देर दोस्त यहीं करते हैं वोश्टर बैच या प्रीमियम बैच दोनों में किसी में भी आप जोइन हो सकते हो लिंक लिए डिस्क्रप्शन वोक्स में आप चेक आउट कर सकते हो एंड तो तीन मैं आपक इसा पूछा जा रहा है और किस तरह के सा कुछन आ रहे हैं कोपी चैकिंग का जो फॉर्मूला निस बोड के अंदर फ्लेक्सिविल्टी काफी यहां यहां पर होती है लेकिन बच्चे क्या करते हैं अक्सा कुछा कुछ और लिक्पनी कुछ और ही देते हैं वो अकर 10 परश के चांसे बढ़ते हैं मतलब कि जो आपकी जो मार्क्स उस बहुत बढ़ जाते हैं तो आपके जो ओर लोग कहा सकते हो की पास प्रसेंटर बढ़ने के बाद आप कहीं पर हायर इंद्टर आपकी बड़ी हुए हुँती है इससे आपकी वैलू बढ़ जाती है ठीक है टीए म सब्जेक्ट है उनका प्रैक्टिकल नहीं बनाना वो नहीं उनका टीए में बनाना है ठीक है चलिए तो आई होप आपको यह टॉपिक समझ में आ गया होगा और अप्रेल 2022 के जितने भी स्वेंट्स पास हुए हैं उनको तो बहुत बहुत सो काम नहीं है वो आगे वो काम कर के अंदर आप आये हो तो आपके जो सब्जेक्ट हैं आपने उन सब्जेक्ट पे कितना अपना अपना सिलेवस का पोर्शन कवर किया है क्या अभी तक आपने एक भी चैप्टर कंप्लीट नहीं किया तो धोस्स खत्रह के घंटी बश सकते कभी भी कोशिस कीजिएगा कि के अंदर कर रहे हैं students के साथ अगर आपने अभी तक जो इन नहीं किया है तो जो इन कल लिजिए ताकि अक्टूबर 2022 के अंदर हम आपको गरांटेड पास करवाए यह दोस्त हम नहीं हमारी students का बोलता है आप जाके चेक कीजिए description box के अंदर मैगजिन का लिंक दिया मैंने आपको यानिके जो टॉपर स्कृत रहे इस पार उन सब का लिंक दिया गया है इससे बहतर रेजल्ट हो दोस्त अक्टूबर 2022 के अंदर इसकी बहुत-बहुत मतलब की मेहनत करने वाले हम भी चैनल करने के लिए कि अक्टूबर 2022 के अंदर बहतर करना है इसलिए maximum students को पास किया जाएगा बस आप उन चीजों को फोलो करना एक भी कोशन छोड़कर मताना और जो भी आप लिख रहे हो आप विलीव करके लिखो कि बस मुझे ये पॉइंट्स में लिखना है और उट पटांग पास हो जाए तो धन्यवाद बैस में जो बच्चे इस बार परशेंटेस थोड़ी से दिल को सांती और 10 साल से हम तो बच्चों गाया यहां पे बहुत बुरा आयकर था 30 परसेंट्ट यानिकी पास परशेंट्स बहुत कम हुआ करता था इस वार 50 परसेंट यानि आदे तक पहुंच गए हैं अब इसको दोस्त मेरा टारगेट टेक्स पर अफ्टूर 22 के अंदर 75 परसेंट तक पहुंच पाना इसमें आप सभी का साथ चाहिए प्लीज दोस्त को जोविन करने चैनल नहीं तो पिल सब्सक्राइब कीजिए तो बैल अबारगा